चलिए इस वीडियो में हम Probability के बारे में थोड़ी और डिटेल में चर्चा करते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर हमारे पास एक डाई है, एक डाई है जिसपे कुछ नंबर्स हैं, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, ऐसे करके ये सारे छः नंबर्स इसमें लिखे हुए हैं। तो जब हम इसे रोल करेंगे तो फिर क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं होने की। जब हमने इसे रोल किया तो टॉप सरफेस में या तो वन आ सकता है, या तो टू आ सकता है, या थ्री आएगा, या फोर आएगा, या फाइव आएगा, या सिक्स आएगा। इन छहों इवेंट में से कोई भी इवेंट हो सकता है, कुछ भी आ सकता है। और दूसरी बात यह कि इन छः की इक्वल चांसेस हैं आने के। ऐसा हम नहीं बोल सकते हैं कि वन के ज़्यादा चांसेस आने के बाकी नंबर्स के कंपैरिजन में, या फिर टू और थ्री आएगा ही नहीं, सिर्फ बाकी नंबर्स आएंगे। इन सारे इवेंट्स के होने के चांसेस इक्वली हैं और इसलिए हम इसे बोल लेते हैं equally, equally likely, equally likely events. जब किसी भी इवेंट के होने की Probability बाकी इवेंट्स के बराबर होती है तो हम इसे इक्वली लाइकली इवेंट बोलते हैं। और अगर मैं आपसे ये पूछूं कि वन आने की Probability यहाँ पे क्या होगी, तो वो हो जाएगा इन छः में से, इन छः पॉसिबिलिटीज़ में से एक पॉसिबिलिटी है वन आना, इन छः में से एक पॉसिबिलिटी है वन आना, यानी कि इसकी Probability हो जाएगी वन अपॉन सिक्स के बराबर। उसी तरीके से अगर हम ये बोले कि टू आने की Probability क्या होगी, तो इन छह पॉसिबिलिटीज़ में से एक पॉसिबिलिटी है टू आना, यानी कि इसकी Probability भी वन अपॉन सिक्स हो जाएगी। यानी कि इनमें से आप किसी भी एक इवेंट को उठा लीजिए, उसके होने की Probability वन अपॉन सिक्स हो जाएगी, जिस वजह से हम इसे कह देंगे इक्वली लाइकली इवेंट्स। चलिए इसमें थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए अब मैं आपसे यहाँ ये पूछूं कि probability of getting a number less than और इक्वल टू टू, यानी कि जब हमने इसे रोल किया तो हमें एक नंबर मिले टॉप सरफेस पे जो कि लेस देन या इक्वल टू टू हो, इस बात की Probability, इस बात के चांसेस कितने होंगे। तो लेस देन और इक्वल टू टू, इसका मतलब हुआ कि हम यहाँ पे क्या चाह रहे हैं, इसका मतलब हुआ कि या तो हमें टू मिल जाए टू के बराबर, और या तो हमें वन मिल जाए। इसके नीचे हम जा नहीं सकते क्योंकि इसके नीचे कुछ और वैल्यू हो नहीं सकती। ऐसा नहीं होगा कि हमें कहीं ज़ीरो मिल जाएगा या फिर नेगेटिव वन मिल जाएगा। वन से ही लेके यहाँ सारे नंबर्स लिखे हुए हैं, तो टू के बराबर या उससे कम सिर्फ दो वैल्यूज़ हैं, यानी कि हम चाह रहे हैं इन दो वैल्यूज़ की Probability कैलकुलेट करना। अब इन छहों पॉसिबिलिटीज़ में से, इन छः की छः पॉसिबिलिटीज़ में से इन दो पॉसिबिलिटीज़ हमारी फेवरेबल पॉसिबिलिटीज़ है। हम चाहते हैं कि ये दो आए, यानी कि छः में से इन दोनों इवेंट्स की हम बात कर रहे हैं, यानी कि टू अपॉन सिक्स इसकी Probability हो जाएगी होने की, यानी कि टू अपॉन सिक्स ऊपर नीचे टू से डिवाइड कर देंगे तो ये वन अपॉन थ्री के बराबर आ जाएगा। अच्छा, मान लीजिए ये तो था इसका बात। अब अगर हम यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन पूछे कि what is the probability, Probability ऑफ मान लीजिए getting a number greater than या इक्वल टू थ्री। हम चाहते हैं कि अब जो हम डाई को रोल करें तो जो वैल्यू हमें मिले यहाँ ऊपर वो तीन या उससे ज़्यादा हो, यानी कि यहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम चाह रहे हैं कि हमारे पास या तो तीन आ जाए या चार आ जाए या पाँच आ जाए या छः आ जाए, इससे ज़्यादा हम ऊपर जा नहीं सकते। तो इस बात की Probability क्या हो जाएगी, तो तीन चार पाँच छः, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं, इन छः पॉसिबिलिटीज़ में से हम इन चार पॉसिबिलिटीज़ की बात कर रहे हैं, यानी कि फोर अपॉन सिक्स इसकी वैल्यू हो जाएगी। ऊपर नीचे टू से डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा टू अपॉन थ्री के बराबर। अब जैसा कि देख के हमको यहाँ पे पता चल रहा है कि वन और टू तो सिर्फ दो चीज़ें हैं इन छह चीज़ में से जो कि पॉसिबल है हो जाए, और probability of getting a number greater than या इक्वल टू थ्री ये चार पॉसिबिलिटीज़ है इन छह में से। तो जाहिर सी बात है कि इसके होने के ज़्यादा चांसेस होंगे, जो कि हमें यहाँ पे मैथमेटिकली दिख भी रहा है। टू अपॉन थ्री ये ज़ीरो पॉइंट सिक्स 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 है, वन अपॉन थ्री ये zero point three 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 है। तो इसको देख के भी हम बोल सकते हैं कि इसके होने के चांसेस कम होंगे इसके रिस्पेक्ट में, इसके होने के चांसेस ज़्यादा होंगे, यानी कि ज़्यादा फेवरेबल होगा, और इसके होने के चांसेस थोड़े कम होंगे क्योंकि इसकी जो वैल्यू है वो इससे कम है। उसी तरीके से मान लीजिए अगर मैं आपसे यहाँ ये पूछूं कि मान लीजिए probability of getting a seven, seven आने की Probability क्या होगी, तो भाई सेवन तो यहाँ है ही नहीं, डाई में तो सिर्फ छः ही तक होते हैं, वन से लेके छः तक, सेवन तो कभी आ ही नहीं सकता, तो इसमें से तो कुछ वैल्यू है ही नहीं, तो ये हो जाएगी ज़ीरो अपॉन सिक्स, यानी कि ज़ीरो के बराबर, कभी तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं होगा। और मान लीजिए फाइनली मैं आपसे अगर ये पूछूं कि probability of getting any number between one to six, एक से छः के बीच में कोई भी नंबर मुझे मिल जाए, इसकी Probability क्या होगी, तो ये सारे नंबर्स तो एक से छः के ही बीच में है, one two three four five six, यानी कि मैं जब भी डाई को रोल करूंगा तो मुझे इन छः नंबर में से ही कोई नंबर मिलेगा, यानी कि आउट ऑफ सिक्स पॉसिबिलिटीज़ इन छः में से मैं चाहता हूँ कि कोई भी हो जाए मेरा काम चल जाएगा, यानी कि सिक्स अपॉन सिक्स, यानी कि ये तो वन के बराबर हो गया। तो यहाँ पे हमें एक सेंस ये मिला कि जो मिनिमम पॉसिबल वैल्यू है Probability की वो ज़ीरो के बराबर हो सकती है, और जो मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू है वो वन के बराबर हो सकती है। Probability है किसी भी इवेंट का एक एक्सपेरिमेंट में वो हमेशा ज़ीरो से वन के बीच में ही रहेगा, इससे न ज़्यादा ऊपर जा सकता है और ना ही Probability कभी नेगेटिव में जा सकता है। मैं ये नहीं बोल सकता कि सेवन आने की Probability कुछ नेगेटिव वन या फिर नेगेटिव हाफ होगी, ये हमेशा ज़ीरो, यहाँ पे तो ज़ीरो ही है, और मैक्सिमम वन, इससे ऊपर कभी ये नहीं जा सकती है।
लेकिन ये तो हो गई theoretical Probability की बात। हमें पता है कि ये सिक्स फिक्स्ड आउटकम्स हैं और इसके आउटकम्स के बेसिस पे हमने यहाँ पे ये सारे चीज़ें कैलकुलेट कर ली। लेकिन मान लीजिए अब प्रैक्टिकल सिचुएशन की बात करें, मान लीजिए सनी डे है आज और ये अभी समर का महीना चल रहा है, और अगर मैं आपसे ऐसा पूछूँ कि कल सन के राइज होने की Probability कितनी होगी, यानी कि कल सनराइज होगा, probability of sunrise, sunrise tomorrow ये कितनी होगी, तो आप क्या बोलिएगा? तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई ये तो रोज़ हो ही रहा है, समर भी चल रहा है, तो कल भी तो होगा ही, ज़रूरी होगा। तो इसकी जो होने के चांसेस है वो वन के बहुत बहुत नज़दीक होंगे। एग्जैक्टली वन हम नहीं ले सकते क्योंकि मान लीजिए अचानक से बारिश हो जाए, मान लीजिए कुछ ऐसा हो जाए कि कल सन ना ही निकले, बादल ज़्यादा हो जाए, तो कुछ चांसेस हैं कि सनराइज़ ना हो। लेकिन चूँकि हम अभी तक देखते आ रहे हैं समर का महीना चल रहा है, इतनी गर्मी पड़ रही है और रोज़ सनराइज़ हो ही रहा है, तो कल भी सनराइज़ तो होगा ही। तो हम इसकी Probability बोल सकते हैं कि ये वन की बहुत क्लोज होगी, यानी कि zero point nine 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 इसके बराबर होते जाएगी। हम एग्जैक्टली वन इसलिए नहीं बोल रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं थोड़ा सा चांस है कि मान लीजिए सनराइज ना हो, बादल वादल छा जाए, तो कुछ पॉसिबल हो सकता है। लेकिन जैसा कि हम देखते आए हैं ये ज़्यादा चांसेस है कि सनराइज हो, तो इसके होने की चूँकि ज़्यादा Probability है, ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, तो इसलिए इसकी जो वैल्यू होगी वो वन के बहुत करीब होगी। और मान लीजिए यहाँ पे अगर कोई दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि अगर मैं आपसे ये बोलूँ, मैं आपसे अगर ऐसा कुछ बोलूँ कि Probability, Probability ऑफ, जैसे कि, जैसे कि मेरा पेट है जिसका नाम है टॉमी, तो टॉमी एक ग्रेट नॉवल लिखे, Tommy writes a great novel, great novel, इस बात की Probability क्या होगी कि जो मेरा पेट है कि वो बहुत अच्छा नॉवल लिखे। तो आप बोलेंगे कि वो पेट है वो नॉवल कैसे लिख सकता है? तो हाँ बिल्कुल, इसके होने के चांसेस बहुत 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 कम है। इसी एक केस में, बहुत छोटे केस में पॉसिबल भी है कि मान लीजिए वो लिख दे, <laughs> क्या पता उसके पास कोई सुपर नेचुरल पावर्स आ जाए, कैसे भी करके वो लिख दे, लेकिन ऑब्वियसली इसके चांसेस, इसके होने के चांसेस बहुत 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 कम है। तो इसकी जो यहाँ पे Probability होगी वो ज़ीरो के करीब होगी, यानी कि कुछ zero point zero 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 बहुत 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 सारे ज़ीरो के बराबर हो जाएगी। मान लीजिए ज़ीरो ज़ीरो वन ऐसा कुछ इसकी Probability होगी, ज़ीरो के बहुत करीब, क्योंकि ऐसा होना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। लेकिन कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं मान लीजिए कुछ मिरेकल हो जाए और उसने लिख दिया, लेकिन आइडियल केस में वो ऐसा नहीं लिखेगा, इसलिए ये चूँकि ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है इस चीज़ का होना, इसलिए इसकी Probability ज़ीरो के पास हो गई। और पहला केस में जैसा हमने देखा इसकी Probability, इसके हाई चांसेस होने के, तो इसकी जो Probability हो जाएगी वो वन के करीब हो जाएगी।
तो इस वीडियो से हमने ये सीखा कि जो हमारी Probability की वैल्यू है वो हमेशा ज़ीरो से वन के बीच में रहेगी, इंक्लूडिंग ज़ीरो एंड वन। जब किसी भी इवेंट के, जब भी हम यहाँ पे कुछ Probability निकालना चाहें, अगर उसका ज़्यादा चांसेस है होने का तो उसके Probability की वैल्यू ज़्यादा होगी, वन के ज़्यादा करीब होगी यहाँ पे, यानी कि highly likely, highly likely, highly likely जब वन के ज़्यादा करीब होगी, और जब ज़ीरो के ज़्यादा करीब होगी तो उसके होने की Probability कम होगी, less likely, less likely, less likely, less likely होगी।